हेलो स्टुडेंट, आइम चंजुका कुमारी फा मॉडरन विजनम सीनियर सेकेंड़ी स्कूल बेनमाद अकल हमने अपनी कॉपी में ये पुयम कीती और वर्ड मीनिंग कीती आज हम करेंगे उसके क्वेशन आंशर गशन आंशर में सबसे एह है, सबसे पहला वाला है, मैंच दो फॉला हूँ, मैंच दो फॉला हूँ उसमें फिर्स्ट है वी सींक्स की वह गाते हुए, क्या करता है के और श्लाइस, चुट कहता है, अस्गूर टाइडिंग्स की वह उच्छी ख़बर देता है कि He sings as he flies के भेहां उढ़ता हैं के लिटिल बर्ग्साइक कि वहां अंडों को चुचता है तो He sings as he flies के भाव उडते उए गाता हैं के भाव गाते उए उडता हैं के टो फ्रॉह पहले का क्या आप़ शेंग कि के भाव ऑर उडते हुए भाव x उड़ता है फिर सकेंड वाला ही टेल्स तो इसका क्या होगा और स्लाइज के अस्गूर्ट टाइडिंग्स के लिटिल बर्ड एग्स तो इसका होगा और स्लाइज की वह हमें जूट कहता है वह हमें क्या कहता है हमें जूट कहता है फिर थर्ड वाला है he sucks तो क्या होगा us good tidings या little birds eggs तो इसको last वाला से मिलाना है little birds eggs के वहाँ छुटे छुटे पक्षो केंडो को चूसता है के खा जाता है फोर्थ वाला है he brings जो सबसे अब एक last वाला ही राय तो इसको second वाला से मिलाना है he match करना है second वाले से के us good tidings कि वह हमें अच्छी खबर देता है उनको वापिस पता दू he sings as he flies first वाले को third वाले से मिलाना है match करना है he does us lies second वाले को उपर वाले से match करना है फिर है third वाला क्या है he sucks little birds third वाले को सबसे last वाले से match करना है फिर fourth वाला he brings us good tidings fourth वाले को second वाले से match करना है यह आपका था match the following अब आपको question answer करने है answer this question के हमको answer question answer करने है first वाले is kukoo a fine bird kukoo एक बड़िया पक्षी है कोयल एक बड़िया पक्षी है yes answer क्या होगा yes kukoo एक बड़िया पक्षी है answer में आपको लिखना है yes second वाले what does kukoo do when he flies के जब वा उड़ता है तो कोयल क्या करती है कि जब वा उड़ती है तो वा क्या करती है तो आंसर होगा sings answer होगा sings के वा गाना के वा उड़ती है तब क्या करती है गाना गाती है answer होगा sings तर्ड वाला है दस कुकू टेल लाइस कि वहां में जूट केती है यास इसका असर भी क्या होगा यास कि हां यास फिर वाई ड़ज कुकू सक बर्ड अग्स कि वहां कि कोई पक्षि के अंडो को चूशती है तो आंसर होगा टू मेंक हीज वाइस क्लियर अपनी आवाज को साफ करने के लिए कि चूशती है क्योंकि उससे उसके आवाज साफ हो जाती है क्लियर हो जाती है तो तू मेंक हीज वाइस क्लियर यह आपके थे क्यूशन आंसर यह दोना आपको अपनी कॉपी में करने है मैं फिर है क्यूशन आंसर क्यूशन आंसर मैं आपको वापी समझा देती हूँ इस कुकू इस दू वेन ही फ्लाइज, आंसर होगा सेंज, फिर थर्ड वाला, दस कुकु तैल लाइज, यस, वाइज, दस कुकु सक बल्ड's एक्स, तांसर होगा तु मेक इस वोइस क्लियर, यह आपका था हम वागाज का, कि हुआ के लगाज के लतार, यह आपका थे भाला, दसके लेक इसके अजयर, दस सकेखेज, वाला, पिसके दो दो मेंधा हो recipients, खने होगा थे कैष्का नही का लोगाज का c Bernard य भी वाइज, दसके अक आई, बà्काश सक शोफोब जसस वाजुद ऑर आपका थे ःतकी हो जापके झाल झाल